एक दो तीन चार रंकेश की जेजगा अंदर आजा हमारी दागे पूरी करो हमारे साथ यह करो हमारे साथ यह करो एक दो तीन चार रंकेश की जेजगा रहाएक कैसा हो रामके रेता हो अमारा बिदायक कैसा हो रामके रेता हो जो आरोबी से संबंदित है नेशनल हाईवे इलेवन वी पे जो आरोबी बन रहा है करोली रोड पर करोली फाटक पर वो आरोबी को दीवारों पर बनाया जा रहा है और आज-पास की जनता और जो दुकांदार है जो निर्मान है जो बहुत पुराने निर्मान है वो निर्मानों के जो मलिक हैं वो यह कह रहे हैं कि साहभी इसको आप दीवारों पर नहीं बना करके और इसको पिल्रों पर तो आमने सामने के रास्ते नहीं रुकेंगे जो निर्मान है वो निर्मान नहीं तूटेंगे और जो दुकानदार बरसों से अपनी दुकान चला रहे हैं रोजी रोटी चल रही है उनका परिवार चल रहा है वो परिवार भी बरबाद नहीं होंगे लेकिन केंदर सरकार ने रेलवे ने इसका जो डिजाइन किया है वो डिजाइन बिलकुल गलत डिजाइन किया है आरो भी को फिल्रों पे नहीं बना करके दिवार पे बनाने का जो डिजाइन किया है उसका छेतरवासी भारी बिरोद कर रहे हैं हमारे माननी है सांसत साब के पास भी सब लोग यह जाकर करके आहें हैं इन लोगों की मांग यह है कि इसको रीडिजाइन कर दिया जाए फिल्रों पर बना दिया जाए हम लोग कोई बिरोज नहीं करेंगे हम चाहते हैं कि आरो भी बने लेकिन आरो भी जनता को बरवाद करके और उनकी कीमत पर नहीं बने लोगों की दुकान तूटे उनके परिवार बरवाद हो उनका धंदा चौपट हो तब अगर आरो भी बनेगा तो हजानों लोगों को नुक्सान होगा मैंने इनकी बात को गंबीरता से सुना है और मैं भी मोके की नजाकत के अनुशार इस निसकर पे पहुंचा हूं कि ये वास्तव में रीड जाइन हो बनना चाहिए ये कॉलम पर बनना चाहिए औरो भी अगर कॉलम पर बनेगा तो हम सब लोगों को सहूलियत होगी रेलवे का भी पैसा बचेगा और हम लोगों को भी ये संकट से निजाद मिलेगी इस बात को लेकर करके हम सारे छेतरबासी दुकांदार आसपास के कॉलोनी वाले सब लोग क्लेक्टर मेडम के पास अभी ग्यापन देने के लिए आये हैं हम सांती पून तरीके से हमारी बात कहेंगे और उनसे अन्रोध करेंगे कि इसको को रिडिजाइन किया जाए लोगों को वर्बाद होने से रोका जाए अगर जबर्दस्ती कोई वर्बाद करेगा गंगापुर के लोगों को मैं गंगापुर की जनता के साथ रहूंगा मैं इसको लेकर के अभी मैंने खुदनेवी लेटर लिखा है और मैं कलेक्टर मेडम से अन्रोध भी करूंगा कि इसपे साहनु भूती पूरवक विचार किया जाए इसपे गंबीरता से विचार किया जाए और इसको रीडिजाइन किया जाए बारत सरकार से जो रेल बेग के जो इंजिनियर है उनसे कलेक्टर मेडम बात करे और जनता को राहत दिला है गंगापुर की जनता को हम बरवाद नहीं होने देंगे यह हमने प्रण कर रखा है विकास हो हम लोग तो खुद चाते कि गंग बात करना चाहिए अगर लोग जबर्जसी राजनीती करके लोगों को वर्वाद करने की अगर कोचीज करेंगे हम लोग सब मिल करके उनका बिरोध करेंगे करेंगे और उनसे हमारी जो पीड़ा है वो पीड़ा हम अभी कलेक्टर मेडम को बताएंगे अब देखते हैं कितना साथ देता है प्रशाशन क्या इसमें रुक अक्तियार करता है और रेलवे क्या कहना चाहती है ठेकेदार को तो जो डिजाइन फिली है उसके अंसान निर्मान करेगा ठेकेदार का इसमें कोई लेंदेन नहीं है इसमें पूरा के पूरा जो मामला है और टेकनिकल मामला है इंजिनिरिंग साका का मामला है उनको इसको रेडिजाइन करना चाहिए बेरा यह माना अब देंगे नबी अब या बाफ न सब्कैंज न में दिए जाए जाये को दो मेंस लोगे इन इन दियार कर्शा हो पिदिन हो तुमारा बिदायक कैसा हो हमारा बिलायक कैसा हो असो गहलोड इसनावाद राजस्तान सरकार इसनावाद एक दो पीछार हमारी मांगे पुरी करो हमारी मांगे पुरी करो हमारे साथ क्या करो हमारे साथ क्या करो और पुरी फिल्डा पश्चा बना जाए और फिल्डा बना जाए और फिल्डा बना जे खरी होगी रामकेश की जजचा चार